हलो डियर इस्टुडेंट, साक्षी केमिस्टी क्लास में आपका स्वागत है, आज हम बात करने जा रहे हैं क्लास 12 युपी वोड एक्जाम के बारे में युपी वोड एक्जाम में कुछ ऐसी रियक्षने हैं, जो हर बार पूछी जाती हैं, उन्में से कुछ रियक्षन हम कराने जा रहे हैं जैसे कि आपको उसने कहा कि लिंडें 666 बनाईए, या उसने कहा आपसे कि बैंजीन हेक्षा कलूराइड बनाईए, तो कैसे बनती है गैमक सीन, और कैसे बनता है लिंडें 666, और काफी रियक्षने हम आपको कराएंगे झी जो बोर्ड आइग्षा में पूशी जाते, तो जैसे कि बात करते हैं अगर उसने आप से की, बैंजीन 1 एक्षाकलॉराइड बनाईए, तो बनाते हैं, तो इसके लिए 2 एक्षाब्राइड बनाने के लिए सबसे पहले इमें बैंजीन cricket में पड़े सब्याद इस अन्यो 3CL2 3CL2 और किलोरीन जो रहता है वो सूर के प्रकास की उपस्तिति में करिया करके अब एक चीज आप देख लीजिए यहां पे भी आप किलोरीन बना दीजिए बनाई आपने आपको पता है कि प्रतियक जो रिंग होता है उसके यहां पे कारवन और हैड्रोजन कोने पर रहते हैं प्रतियक बिंदु पर कारवन और हैड्रोजन उपस्तित रहते हैं इसका मतलब कि यहां पे आपका कारवन होगा और आपका हैड्रोजन होगा यहाँ पर आपका कार्वन होगा और हैड्रोजन होगा कार्वन हैड्रोजन कार्वन हैड्रोजन कार्वन हैड्रोजन और कार्वन हैड्रोजन हमारे पास क्या करते हैं हमने देखा 3.6 CL है तो CL है क्या करते हैं याप लगा लिए एक लखा दीजिए एक लेक लेका से लगा लिए तो शे लिख दिए हैच अपने पास और C आपके पास चुहाई एसका नाम हो जाएगा कि पैंग जीने हेक्सा कड़ोर और किसी भी जगह पर IPC हम आपको कराएंगे कैसे IPC बहुत easy method लेके आएंगे आपके लिए बहुत ही शरण तो यह हो जाएगा बेंजीन कि बेंजीन है हेक्सा किलोराइड है हेक्सा किलोराइड इसका एक नाम और होता है लिंडेन एक दो तीन यानिकी 666 इसका एक और नाम होता है गैमक्सीन गैमक्सीन हमने जाना कि बेंजीन से गैमक्सीन कैसे बनाते हैं और हमने गैमक्सीन बना ली इसी प्रकार से अब हम करेंगे आगे की कुछ रियक्षन है और वो रियक्षन करेंगे जो रियक्षन बोड एक्जाम में बहुत बार पूछी जाती है